हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आरती आप सभी का अपने परिवार Physics Guru पर हार्दिक स्वागत करती हूँ, जहाँ पर हम पढ़ते हैं ग्रेजुएशन के लिए केमिस्ट्री और फिजिक्स। और आज की क्लास है bsc 2nd ईयर के लिए बुक चल रही है। इसमें हमारी थर्ड बुक आज हमने स्टार्ट की है Physical Chemistry। जैसे कि आपको इसमें यहाँ पर ऊपर दिख रहा होगा कि आज हम इसमें Physical Chemistry के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो हमारा थर्ड पेपर है। सेकेंड पेपर हमारा इसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कंप्लीट हो चुका है और आज हम इसमें थर्ड पेपर के डिस्कस करेंगे। तो थर्ड पेपर में सबसे पहले हम यूनिट 1 केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में बात करेंगे। इसमें जो हमारी सिलेबस वीडियो थी उसमें हमने इसके बारे में डिस्कस किया था कि इसमें क्या है, हमारी 4 से 5 यूनिट दी हुई है। तो सबसे पहले हम केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में बात करेंगे कि केमिकल रासायनिक इक्विलिब्रियम, साम्यावस्था, रासायनिक साम्यावस्था क्या होती है। देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। On the basis of direction chemical reaction can be divided in two parts. Direction दिशा के बेसिस पर जो केमिकल रासायनिक क्रियाएं होती हैं दो पार्ट्स में डिवाइड की गई हैं। दोनों पार्ट्स जानते हो आप, रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल रिएक्शन के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। तो यही है, यही इन्हीं दो पार्ट्स में डिवाइड की गई है। देखो रिवर्स इरिवर्सिबल रिएक्शन क्या होती है। The chemical reaction in which reactant molecule will convert in product but product can not be converted into reactant. अब यहाँ से ये इन रिएक्शन को बोला जाता है इरिवर्सिबल रिएक्शन। जैसे इसमें आती है ए प्लस बी, हमने कोई भी रिएक्शन की ए प्लस बी और यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट बना सी। अब यहाँ से जो हमारे रिएक्टेंट्स हैं ये रिएक्ट करके अपना प्रोडक्ट बना रहे हैं, लेकिन ये प्रोडक्ट, ये रिएक्शन सिर्फ इसी डायरेक्शन में होगी, प्रोडक्ट से वापस में रिएक्टेंट नहीं बन सकता। ये आपकी कही जाती है इरिवर्सिबल रिएक्शन। आगे देखो, they can be represented by this sign, arrow, single arrow का यहाँ पर निशान दिया गया है, इससे इसको रिप्रेजेंट करते हैं। These reaction will complete in certain time interval, एक निश्चित टाइम, एक निश्चित समय अंतराल के अंदर ये रिएक्शन पूरी हो जाती है। एग्जाम्पल दिए हुए हैं यहाँ पर, जैसे precipitate reaction, decomposition of strong acid, strong base and salt. इनके डीकम्पोजिशन किस में आते हैं, रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल रिएक्शन में। आगे देखो नेक्स्ट कौन सी रिएक्शन दी हुई है, रिवर्सिबल रिएक्शन में और रिवर्सिबल रिएक्शन देखो पहले, तो आपको एक बात बताऊंगी मैं आप। रिवर्सिबल रिएक्शन क्या होती है, वे chemical reaction in which reactant and product will regularly convert into each other. जिसमें क्या होगा, मान लो रिएक्शन, रिएक्टेंट है ए और बी है, रिएक्ट करने के बाद प्रोडक्ट बना रहे हैं सी, प्रोडक्ट बना रहे हैं सी। अब ये यहाँ से प्रोडक्ट भी बनेगा यहाँ पर और वापस से प्रोडक्ट से रिएक्टेंट भी बन जाएगा, यानी कि ये रिएक्शन ऐसे भी होगी और यहाँ से प्रोडक्ट से वापस से रिएक्टेंट भी बन जाएगा। दिया तो है reactant and product will regularly convert into each other, आपस में बदलते रहेंगे। Such reactions are reversible reaction. और रिप्रेजेंट किससे की जाती है, रिवर्सिबल साइन से। जो आपका साइन ये होता है, कौन सा होता है, रिवर्सिबल साइन आपका जो ये साइन होता है, इससे रिप्रेजेंट किया जाता है। And infinite time is required for their completion. मतलब इन रिएक्शन को करने में इनफाइनाइट टाइम लगता है। इनफाइनाइट टाइम समझते हो क्या होता है? इनफाइनाइट टाइम से यहाँ पर मतलब है कि हमारी इस रिएक्शन को करने के लिए कोई भी फिक्स टाइम नहीं है, होने को ये आधे घंटे में भी हो जाएगी, होने को इसको बहुत टाइम भी लग जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, decomposition of weak acid, weak base, electrolyte and salt, इनके डीकम्पोजिशन। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आप इसमें बोलते हो कि पीडीएफ जो है सेंड कर दिया करो, मैं आपको इसमें स्क्रीनशॉट लेने का टाइम देती हूँ, आप बेहतर होगा कि स्क्रीनशॉट ले लो इसका, या फिर आप वीडियो पॉज करके लिख सकते हो इसमें। तो जो जो टॉपिक क्लियर करते चलेंगे उसका आप स्क्रीनशॉट ले लेना, साथ में ले लो। पहला वाला फर्स्ट हो गया इरिवर्सिबल, फिर सेकंड हो गया हमारा रिवर्सिबल। क्लियर है? आगे देखो, आगे हम इसमें डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन के बारे में। क्लासिफिकेशन, रिवर्सिबल रिएक्शन का जो क्लासिफिकेशन होता है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। On the basis of phase of reaction, reversible reaction can be divided in two parts. Reversible reaction जो होती हैं दो पार्ट्स में क्लासीफाई की गई हैं। कौन कौन सी होती हैं वो? एक होती है हमारी होमोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन और एक होती है हेट्रोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन। दिखाते हैं आपको, ये रही हेट्रोजीनियस, ठीक है। देखो अब इसमें होमोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन में कौन सी रिएक्शंस आती हैं? The reversible reactions in which reactant and product exist in same phase. एक ही फेज में अगर आपके प्रोडक्ट और रिएक्टेंट मौजूद हों वो आपके होमोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन कहलाते हैं। जैसे, जैसे रिएक्टेंट है गैस, H2 गैस होती है, N2 गैस होती है, और यहाँ से क्या बनाते हैं मिलकर NH3 गैस मिलाते हैं। मान लो ये क्या हो, सॉलिड में हो, तो यहाँ से प्रोडक्ट भी आपका सॉलिड में बने। जैसे आपकी ये रिएक्शन दी हुई है, यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिया हुआ है, कार्बोक्सिलिक एसिड, और क्या ली हुई है, एथाइल अल्कोहल ली हुई है, और यहाँ से क्या बन रहा है, H2O बनता है और यहाँ से एस्टर बनता है, दोनों ही आपके लिक्विड होते हैं। अब यहाँ से एक ऐसी होगी होमोजीनियस जिसमें सेम फेज एग्जिस्ट करता हो, मतलब कि इसमें दो प्रोडक्ट भी और रिएक्टेंट भी गैस में होने चाहिए या लिक्विड में होने चाहिए या सॉलिड में होने चाहिए। क्लियर है इतनी बात? यहाँ पर आप इसको नोट कर लीजिए। मैं आपको सलाह दूंगी इसमें कि आप वीडियो पॉज करें और नोट करें, साथ के साथ करते चलें इसमें। ये जो आपका इसमें थ्योरेटिकल पोर्शन है ज़्यादातर इस बुक में, जो Physical Chemistry है आपकी, तो इसीलिए हम आपको इसमें पीडीएफ में करा रहे हैं, जिससे आप नोट्स भी प्रॉपरली बन जाएंगे आपके और आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी। देखिए यहाँ से नेक्स्ट है रिवर्सिबल होमोजी हेट्रोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन। वे रिवर्सिबल रिएक्शन जिसमें प्रोडक्ट और रिएक्टेंट डिफरेंट फेज में एग्जिस्ट करते हैं, ऐसी रिएक्शन को कहा जाता है हेट्रोजीनियस रिवर्सिबल रिएक्शन। जैसे आइस होता है, सबसे बेस्ट एग्जांपल है इसमें आइस होता है, वाटर होता है, वेपर होता है।
अब बर्फ़ होती है जनरली सबके पास, सबके घर में फ्रिज होता है, तो उसमें आ, क्या होता है, आइस चैम्बर यानी कि फ्रीज़र होता है, उसमें बर्फ़ जमी होती है। तो जब बर्फ़ पिघलती है तो सबसे पहले वो वाटर में, बर्फ़ कैसी स्टेट में होती है, सॉलिड। सॉलिड से फिर वो किसमें जाती है, एल लिक्विड यानी कि वाटर में कन्वर्ट होती है। फिर वाटर से जब वाटर को गर्म करते हो तो वो क्या हो जाता है, वेपर यानी कि गैस में बदल जाती है। तो इसी तरीके से ये इसका बेस्टेस्ट एग्जाम्पल है, और भी इसमें एग्जाम्पल दिए हुए हैं, नोट कर लो इनको। आगे बात करेंगे केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में। केमिकल इक्विलिब्रियम, रासायनिक साम्यावस्था क्या होता है, ये आप बहुत अच्छे से समझते हैं इसमें। देखिए फिर भी आपको एक बार बता देते हैं। देखो इसमें क्या होता है, बहुत ही सिंपल है केमिकल इक्विलिब्रियम। ये इतना बड़ा आपको बेशक लग रहा होगा कि ये इसमें क्या थ्योरी थ्योरी है, पर इसमें बहुत ही छोटी सी एक चीज़ है। क्या है वो चीज़? इन रिवर्सिबल रिएक्शन। और ये बात याद रखना, ये केमिकल इक्विलिब्रियम जो होती है रिवर्सिबल रिएक्शन में ही रिप्रेजेंट की जा सकती है। In reversible reaction when rate of forward and backward reaction will equal to each other, such state of reaction is known as equilibrium state. मतलब जैसे मैंने अभी किसका एग्जाम्पल दिया था, ए प्लस बी का एग्जाम्पल दिया था, यहाँ से आपका क्या बना था, सी बना था, यहाँ से यानी कि प्रोडक्ट बना था, यहाँ पर प्रोडक्ट, चलो पी ही मान लो प्रोडक्ट, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, इस रिएक्शन का रेट और इस वाली रिएक्शन का रेट, यानी कि फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट, फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन, इन दोनों का रेट समान होगा, समान वेग से दोनों क्रियाएँ होंगी, समान समय लगेगा इन दोनों क्रियाओं को होने में। तो यहाँ से ये रिएक्शन क्या कही जाएँगी, इन रिएक्शन में क्या आ जाएगी, इक्विलिब्रियम, साम्यावस्था स्थापित हो जाएगी। वही साम्यावस्था उसको कहते हैं जब फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन का रेट इक्वल हो जाए। समझ में आ गई इतनी बात? अब देखो यहाँ से ये कैसे होती है। When a reaction starts, जब कोई क्रिया स्टार्ट होती है, the concentration of reactant is maximum. Reactant की कंसंट्रेशन मैक्सिमम होती है। रिएक्शन लिख लेते हैं अपनी फिर से, ए प्लस बी बन गया प्रोडक्ट पी। अब आगे देखो, यहाँ पे जब हमारी रिएक्शन स्टार्ट होती है तो रेट ऑफ कंसंट्रेशन मैक्सिमम, यानी कि ये हमारे ज़्यादा मेन होते हैं कि हम क्या-क्या मिला रहे हैं, and the concentration of product is zero. अभी प्रोडक्ट तो नहीं बना, रिएक्शन अभी स्टार्ट हुई है तो प्रोडक्ट नहीं बना, तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, zero. So in initial state, initial stage से यहाँ पर मतलब है पहले जो हमारी रिएक्शन हो रही है, सबसे पहले जो हमारी स्टेज है आरंभ वाली, the rate of forward reaction is maximum. Forward reaction का रेट मैक्सिमम होगा। अरे रिएक्टेंट रिएक्ट करेंगे पहले तभी तो आगे जाके प्रोडक्ट बनाएँगे, तो, अ, फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। जहाँ पर whereas the rate of backward reaction is minimum, backward reaction का रेट क्या होगा, यहाँ पर मिनिमम दिया जाएगा। समझ में आ गई इतनी बात? But as The reactant convert into product, पर जैसे ही रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ध्यान से सुनना, अब एक स्टेप हो गया हमारा, जब प्रोडक्ट आपका, रिएक्टेंट आपका प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, the concentration of reactant decreases. अब इसका रोल खत्म, इसका रोल शुरू हो जाएगा। इसका काम तो हो गया ना, जब इसका काम हो गया तो इसका रोल खत्म कर दो बिल्कुल। अब इसका रोल खत्म हो जाएगा, इस वाले का स्टार्ट होगा। देखो the concentration of reactant decreases, reactant की कंसंट्रेशन डिक्रीज हो जाएगी, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन भी डिक्रीज हो जाएगा। अब क्या बढ़ेगा, फॉरवर्ड की बात हो गई, अब आते हैं बैकवर्ड की तरफ। बैकवर्ड से बैकवर्ड की तरफ यहाँ पर कैसे, देखो सिमिलरली अब यहाँ पर बात करेंगे आगे, आगे क्या दिया हुआ है यहाँ पर देखो, similarly the rate of backward reaction will increases, अभी बताया था ए प्लस बी मिलाएंगे बनाएंगे प्रोडक्ट पी, यहाँ से फॉरवर्ड रिएक्शन कंप्लीट हो गई। Similarly the rate of backward reaction increases. अब ये वाली रिएक्शन तो कंप्लीट हो गई है, अब इस वाली की तरफ चल रहे हैं तो बैकवर्ड रिएक्शन का रेट इंक्रीज होगा, रेट इंक्रीज होगा due to increase in concentration of product. अब इसका काम तो हो गया, अब इसकी तरफ चल रहे हैं, इसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी। After some time rate of both reaction will be equal to each other. और एक टाइम ऐसा आएगा जब दोनों रिएक्शन का रेट एक जैसा होगा, यानी कि फॉरवर्ड वाली का भी और बैकवर्ड वाली का भी। It is known as equilibrium point of reaction. और जिस पॉइंट पर दोनों साम्यावस्था स्थापित करेंगे वही उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट कहा जाता है। After it both reactions will proceed with equal rate up to infinite. यानी कि यहाँ पर जैसे मान लो, देखो मैं एक सिंपल सी लैंग्वेज में बताती हूँ आपको, ए प्लस बी यहाँ बनाएंगे सी, चलो पी ले लो, ठीक है। यहाँ पर हमने लिया प्रोडक्ट, रिएक्टेंट लिए हैं, दोनों रिएक्ट करेंगे तो इनकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी। जब ये दोनों रिएक्ट कर रहे हैं तो एक तरफ हो जा रही है ना, पहले रिएक्शन स्टार्ट हो रही है तो फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट ज़्यादा होगा, ठीक है। जब ये रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना लेंगे, जब प्रोडक्ट बना लेंगे तो इसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, बैकवर्ड रिएक्शन का रेट ज़्यादा होगा। और वो रेट जब आपकी दोनों रिएक्शन कंप्लीट हो जाएंगी, फॉरवर्ड रिएक्शन भी और बैकवर्ड रिएक्शन भी, और जिस पॉइंट पर दोनों क्या होंगी, रिएक्शन कंप्लीट होंगी, उसमें क्या होता है, एक सिमिलर पॉइंट आता है, और उस सिमिलर पॉइंट को क्या कहा जाता है, उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट। और यही कहा, क्या कहा जाता है, केमिकल इक्विलिब्रियम। क्लियर है इतनी बात? आगे देखो, आगे इसमें ग्राफ दिया हुआ है, इतना कुछ खास नहीं है, इससे समझ नहीं आएगा आपको। आगे देखो इसके कैरेक्टरिस्टिक, देखिए अब इसमें आगे कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम साम्यावस्था के कैरेक्टरिस्टिक दिए हुए हैं यहाँ पर। क्या है इसके कैरेक्टरिस्टिक, कुछ पॉइंट्स में दिए गए हैं। यहाँ पर आपके सिक्स पॉइंट दिए हुए हैं, ये रहे सिक्स पॉइंट में आपके कैरेक्टरिस्टिक दिए हुए हैं। क्या क्या पॉइंट्स है, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक है, ये बात करेंगे अब हम इसमें। देखो फर्स्ट पॉइंट क्या दिया हुआ है, फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है at equilibrium rate of forward and backward reaction are equal to each other. ये तो सच है बात, अभी बताइए आपको कि फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन के रेट इक्विलिब्रियम पॉइंट पर क्या होते हैं, एक दूसरे के इक्वल होते हैं। फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड देखिए, at equilibrium the concentration of reactant and product are equal और कांस्टेंट। ये भी बात बिल्कुल सही है कि जो आपके रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन होती है वो क्या होती है, इक्विलिब्रियम पॉइंट पर समान होती है। अरे जब रिएक्शन का रेट समान होगा तो उनकी कंसंट्रेशन भी तो समान होगी। आगे देखो पॉइंट नंबर थर्ड क्या दिया हुआ है, equilibrium is a dynamic state of reaction. Dynamic state है रिएक्शन की, ये भी बात बिल्कुल सही है। आगे देखो इसमें the direction of equilibrium can be changed by change in external factors like temperature, pressure and concentration. ये बात, ये पॉइंट है। देखो अगर हम क्या करें रिएक्शन में टेम्परेचर, कोई भी रिएक्शन करा रहे हैं, वही ए प्लस बी वाला एग्जाम्पल लेते हैं, ए प्लस बी कोई भी रिएक्शन करा रहे हैं, प्रोडक्ट पी बना रहे हैं, अगर हम यहाँ पर रिएक्शन को गर्म करने करने लगे, मतलब यहाँ पर क्या कर दें, अगर इसको गर्म कर दें या फिर प्रेशर बढ़ा दें या फिर कंसंट्रेशन चेंज कर दें अपने रिएक्टेंट की, तो उसकी जो होगी क्या इक्विलिब्रियम चेंज हो जाएगी, इक्विलिब्रियम की डायरेक्शन क्या होगी, चेंज हो जाएगी, या ये कह सकते हैं उसकी साम्यावस्था विस्थापित हो जाएगी। आगे देखिए point number five, point number five में दिया गया है catalyst has no effect on equilibrium. जो हम कैटलिस्ट मिलाते हैं, कैटलिस्ट का इक्विलिब्रियम साम्यावस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। और ऐसा क्यों होता है, क्योंकि catalyst is use to change the rate of reaction. Catalyst जो होता है रिएक्शन का रेट चेंज करने के लिए करता है। जैसे कैटलिस्ट दो टाइप के होते हैं, पॉइजन कैटलिस्ट और एक होता है नॉर्मल कैटलिस्ट जो होता है। एक क्या करता है, रिएक्शन का रेट बढ़ाता है। पॉइजन कैटलिस्ट का काम क्या होता है, रिएक्शन का रेट डिक्रीज कर देता है। But at equilibrium rate of both reaction is equal. दोनों रिएक्शन इक्विलिब्रियम में दोनों रिएक्शन यानी कि दोनों रिएक्शन मतलब फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन दोनों का रेट इक्वल होता है। But catalyst helps in formation of equilibrium. पर कैटलिस्ट जो होता है इक्विलिब्रियम साम्यावस्था बनाने में सहायता करता है, पर उसका कोई इतना बड़ा रोल नहीं होता क्योंकि कैटलिस्ट रिएक्शन में से अपने आप अलग भी हो जाता है, ये बात जानते हैं आप। नेक्स्ट देखिए point number six, at equilibrium free energy और Gibbs energy change will be zero. Energy change उसमें क्या होगा, जीरो होगा इक्विलिब्रियम स्टेट पर। ये हो गए यहाँ से आपका केमिकल इक्विलिब्रियम। यहाँ पर आप क्या कर लेंगे, आप इसको नोट कर लेंगे, ये ग्राफ रहने देना बेटा, ये नोट्स कहीं से मंगाए हैं हमने। ये देखिए यहाँ पर क्या करेंगे आप, इक्विलिब्रियम केमिकल इक्विलिब्रियम हो गई, ये क्या आ गए इसके कैरेक्टरिस्टिक आ गए, नोट कर लीजिए आप इन्हें। अब आगे देखते हैं एक्टिव मास, मोलर कंसंट्रेशन या मोलैरिटी किसे कहते हैं। देखिए, the term was given by Guldberg and Waage to define the concentration of gaseous solution. बेटा जो आपके गैसियस सॉल्यूशन होते हैं, गैसियस सॉल्यूशन, उनको डिफाइन करने के लिए, उनको डिफाइन करने के लिए गुलबर्ग और वागे ने ये टर्म दी थी एक्टिव मास की। It can be defined as the number of moles of solute present in 1 liter of gaseous solution. यहाँ पर ये क्या बताया गया है, एक लीटर गैसियस सॉल्यूशन के अंदर प्रेजेंट सॉल्यूट के मोल्स, प्रेजेंट सॉल्यूट के मोल्स ही क्या डिफाइन करेंगे, उसका एक्टिव मास डिफाइन करेंगे। दोबारा सुन लो, एक लीटर गैसियस सॉल्यूशन के अंदर प्रेजेंट सॉल्यूट के मोल, सॉल्यूट के मोल्स वही डिसाइड करेंगे इसका एक्टिव मास, किसका, गैसियस सॉल्यूशन का। और इसकी यूनिट इकाई क्या दी हुई है, मोल पर लीटर, मोलर या फिर एम, एम से डिफाइन करता है मोलर को, ठीक है। ये हो गई इसकी यूनिट। आगे देखो, it should be represented by square bracket. Square bracket से रिप्रेजेंट करते हैं। स्क्वायर ब्रैकेट से रिप्रेजेंट क्यों करते हैं, क्योंकि gaseous reaction should be carried in closed container, क्योंकि गैसियस रिएक्शन जो होती हैं बंद पात्र में, बर्तन में होती हैं, क्योंकि गैस कैन ईजिली डिफ्यूज, आसानी से डिफ्यूज होंगी। छोटी सी एक बात है, जब आप किसी कंटेनर में गैस रखोगे, अगर वो कंटेनर बंद होगा तो गैस उसके अंदर रहेगी, अगर कंटेनर खुला होगा तो गैस बाहर हो जाएगी। जैसे बहुत हल्का सा छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, चाय बनाते हो तो चाय जब बनती है उसमें क्या होता है, अगर हम चाय के बर्तन को ऊपर से ढक देते हैं तो उसके अंदर स्टीम रह जाती है, लेकिन अगर हम उसके ऊपर से लिड हटा देते हैं या ढक्कन हटा देते हैं तो स्टीम क्या होती है, सारी बाहर चली जाती है ना। इसीलिए gases can easily diffuse and it will change its concentration as well as disturbance, disturb the equilibrium of reaction. लेकिन जैसे अगर आप क्लोज कंटेनर नहीं लोगे तो उसकी इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाएगी। फॉर्मूला दिया है, फॉर्मूला आप यहीं से बना सकते हो, कहाँ से बनाओगे, ये इस लाइन से फॉर्मूला बन गया बिल्कुल। Number of moles of solute upon volume of gaseous solution litre में। अब यहाँ पर देखो वॉल्यूम किसमें होता है, वी, वॉल्यूम वी से रिप्रेजेंट करते हैं और नंबर ऑफ मोल्स एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ से फॉर्मूला क्या हो गया, एन अपॉन वी, यानी कि एक लीटर गैसियस सॉल्यूशन के अंदर प्रेजेंट सॉल्यूट के मोल्स। अब यहाँ पर आगे देखो फॉर्मूले में आगे क्या दिया हुआ है बेटा, कुछ क्वेश्चंस भी कराए गए हैं इसमें। देखो एक्टिव मास का फॉर्मूला हो जाएगा एन अपॉन वी, एन किसके इक्वल होता है, वेट अपॉन एम के, यानी कि भार बटे द्रव्यमान के। आगे यहाँ से क्या कर दोगे, एन की वैल्यू रख दोगे, W upon M into V आ जाएगा एक्टिव मास। अब ये फॉर्मूला लगाओ और यहाँ से न्यूमेरिकल सॉल्व करो।
नोट कर लो इसे, active mass, molar concentration, molarity को नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। आगे देखो क्वेश्चन, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन दिया हुआ है, 0.8 ग्राम्स ऑफ अमोनिया, अमोनिया दी हुई है, अमोनिया की बात की है, is present in a container of 2 litre. दो लीटर के कंटेनर में, दो लीटर के कंटेनर में 6.8 ग्राम अमोनिया है। Find out the active mass of ammonia. N H three का एक्टिव मास निकालना है। एक्टिव मास निकालने के लिए आपके पास फॉर्मूला ये है, ये वाला फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है यहाँ से। अरे अभी अभी तो फॉर्मूला बताया, देखो ये दिया हुआ है इसका वेट 6.8 ग्राम क्वेश्चन में दिया हुआ है, और यहाँ से क्या दिया हुआ है, वी वॉल्यूम की वैल्यू दी हुई है, कितनी है, 2 लीटर। ये रही आपकी वॉल्यूम की वैल्यू टू, टू लीटर्स। अब आगे इसमें एम निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते, बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हो, बस आपको क्या पता होना चाहिए, मास पता होना चाहिए। एन का कितना होता है, एन का 14 होता है, हाइड्रोजन का 1 1 1, तो यहाँ से कितना हो गया 14 15 16 17, 17 क्या हो गया इसका मास हो गया। समझ में आ गई इतनी बात। अब आगे क्या करना है आपको, वैल्यू पुट करनी है। ये यहाँ से किसकी वैल्यू हो गई, वेट की, डब्ल्यू की वैल्यू हो गई, ये एम की, ये वी की, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो यहाँ पर और सॉल्व करो, ये आ गया यहाँ से। और यूनिट रख देना इसकी, क्या क्या यूनिट है, मोल पर लीटर, मोलर या फिर एम। ऐसी क्वेश्चन नंबर टू दिया हुआ है बेटा, आप क्वेश्चन नोट कर लो, मैं आपको यही सलाह दूँगी, और बिना देखे इसके आंसर देने हैं आपको, आंसर लिखना इनके बिना देखे, क्वेश्चन नोट कर लो, आपकी प्रैक्टिस के लिए काम आएँगे। ये देखो क्वेश्चन नंबर थ्री है, दो पार्ट्स दिए हुए हैं, बिना देखे सॉल्व करना आप इसमें। क्वेश्चन नंबर फोर फाइव, आगे देखो, आगे इसमें नेक्स्ट टॉपिक का डिस्कस करेंगे, लॉ ऑफ एक्टिव मास। अब तक तो एक्टिव मास के बारे में पढ़ा था कि हमारा एक्टिव मास ऐसे निकाल सकते हो, अब हम उसके लॉ के बारे में पढ़ेंगे, उसके नियम के बारे में। नियम क्या कहता है उसका, आगे देखो इसमें थोड़ी सी चीज़ ऐड कर दी है, बस कुछ नहीं है, है चीज़ वही, बस थोड़ी सी चीज़ चीज़ ऐड की है। क्या है वो, According to it, the rate of reversible reaction depends directly on the active mass of the reactant. कि जो बेटा रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, यानी कि जो फॉरवर्ड भी होती हैं और बैकवर्ड भी होती हैं, उनका जो क्या होता है रिएक्शन डिपेंड करती है डायरेक्टली किस पर, एक्टिव मास पर, उसके एक्टिव मास पर डिपेंड करती है। एक्टिव मास निकालना सिखाया अभी आपको। If more than one reactant, अगर क्या दे दिया जाए, if more than one reactant are participating in reaction, अगर एक से ज़्यादा रिएक्टेंट पार्टिसिपेट कर ले रिएक्शन में तब कैसे निकालोगे। अभी तो हमने ये बताया था, क्या बताया था कि अमोनिया के मॉलिक्यूल लिए थे एन एच थ्री के और उसको लेकर ही हमने आगे आपको बताया था। लेकिन अगर यहाँ पर एक से ज़्यादा more than one reactant participate करें तब कैसे करोगे, then rate of reaction depend directly. ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, मिस नहीं करना बिल्कुल भी इसको।
Rate of reaction depends directly on the product of active mass. Active mass की गुणा प्रोडक्ट के बराबर हो जाएगा ऑफ रिएक्टेंट। किस तरीके से होगा, डेरिवेशन कराएँगे आपको, उसमें पता चलेगा। And the number of moles of reactant, यानी कि रिएक्टेंट और उनके नंबर ऑफ मोल्स के प्रोडक्ट के इक्वल होगा and represent in form of power of active mass. ये यहाँ पर क्या दे दिया, कैसे होगा, बिल्कुल बिल्कुल अच्छे समझ में आ जाएगा। एक बार दोबारा से देख लो इसको। अगर एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा रिएक्टेंट पार्टिसिपेट करें किसी भी रिवर्सिबल रिएक्शन में, तब rate of reaction directly depend करेगा किस पर, product of active mass of reactants. जो हमारे रिएक्टेंट्स होंगे, जैसे ए और बी हैं हमारे रिएक्टेंट, प्रोडक्ट बना रहे हैं पी, तो इनके प्रोडक्ट के डायरेक्टली डिपेंड करेगा। आगे देखो, आगे क्या दिया हुआ है, and number of moles of reactant, और मोल के जितने भी नंबर दिए, रिएक्टेंट के जितने भी मोल्स होंगे, किस तरीके से, जैसे हमने लिया है three A plus two B, यहाँ पर बनाएँगे फाइव पी, इस तरीके से मान लो अगर बना रहे हैं तो यहाँ से ये रिप्रेजेंट करे जाएँगे एक्टिव मास की पावर में, यानी कि ए की पावर थ्री और बी की पावर टू, इस तरीके से दिखाए जाएँगे। समझ में आ गई बात? डेरिवेशन देखो, बिल्कुल अच्छे से समझोगे बच्चा। आगे देखो, ये हमने दे दी रिएक्शन, यहाँ पर एन वन ए है, एन टू बी है, फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट आर वन है, बैकवर्ड रिएक्शन का रेट आर टू है, प्रोडक्ट बन रहा है एन थ्री सी और एन फोर डी। आगे देखना, applying the law of active mass, active mass का लॉ अप्लाई करेंगे जो अभी आपको बताया, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन किसके प्रोडक्ट के इक्वल होगा, रिएक्टेंट्स के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, और जो मोल्स होंगे पावर में जाएँगे। बिल्कुल ये N one N two moles हैं तो ये चले जाएँगे पावर। बात कर रहे हैं फॉरवर्ड रिएक्शन की, इसलिए हम लेंगे आर वन। अब यहाँ पे ये डायरेक्टली डिपेंड का साइन था ना, तो इसको समानुपाती के साइन को हटाकर क्या लाते हैं, बराबर के साइन के साथ कांस्टेंट आता है। अरे बच्चा ये कांस्टेंट आ गया ना यहाँ पर के वन, तो के वन जो होगा यहाँ से rate of forward, rate constant होगा फॉरवर्ड रिएक्शन का। इसी तरीके से बात करेंगे हमारे इस वाले पार्ट को लेकर, इस वाले बैकवर्ड रिएक्शन का रेट क्या दिया हुआ है बच्चा, आर टू दिया हुआ है, आर टू दिया हुआ है। इसी तरीके से यहाँ पर सॉल्व करेंगे सी और डी और एन थ्री एन फोर चले जाएँगे इनकी पावर में, समानुपाती का साइन हटाएँगे, यहाँ पर के टू आ जाएगा। अब आगे देखना, अब यहाँ पर लगाएँगे इक्विलिब्रियम वाला, वो इक्विलिब्रियम वाला रूल। हमारी केमिकल इक्विलिब्रियम कहती है कि फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन का रेट बिल्कुल सेम होता है, तो हम यहाँ से आर वन बराबर आर टू कर देंगे। रेट ही तो है ये, ये रेट ही तो दिए हुए हैं, देखो दिखाती हूँ आपको दोबारा से, ये दिए हुए हैं यहाँ पर आपके, ये R one R two forward backward reaction के रेट दिए हुए हैं। ये हम क्या कर देंगे, एक दूसरे के इक्वल रख देंगे, ए यहाँ पर रख दिए इक्वल हमने।
ये होगा इक्वल, वैल्यूज रखोगे इनकी, के वन अपॉन के टू हो जाएगा, यानी कि के कांस्टेंट वाला एक साइड ले लीजिए और जब इसको सॉल्व करोगे तो इस तरीके से आ जाएगा। जो बेटा आपका के वन और के टू है ये हमने मान लिया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, ये फॉरवर्ड के लिए, ये बैकवर्ड के लिए, और इनका रेशो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमने के सी से रिप्रेजेंट कर लिया। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का फॉर्मूला बन गया यहाँ से K C is equal to product, product की मल्टीप्लाई अपॉन रिएक्टेंट्स की मल्टीप्लाई। समझ में आ गई इतनी बात? समझ में आ गई? अब क्या कर लो, इसको नोट कर लो, बाकी की चीज़ें करेंगे हम नेक्स्ट टर्न पर। बेटा इसको नोट कर लो। आई होप आपको आज समझ में आई होंगी ये चीज़ें। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लो। देखो पीडीएफ नहीं मिल सकती आपको, आप जितना खुद से नोट करोगे उतना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। चलिए ये हो गई, बाकी की चीज़ें करेंगे नेक्स्ट टर्न पर, ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं रखेंगे, बोर हो जाओ कभी आप। वैसे बोर वाला टॉपिक नहीं है, बहुत अच्छा टॉपिक है। यहाँ पर देखिए बहुत जल्दी आपकी ये बुक भी कंप्लीट हो जाएगी। देखिए यहाँ से किसी ने नहीं लिया हो स्क्रीनशॉट तो ले लो, दोबारा से ले लो। अब यहाँ पर देखना, यहाँ पर आगे की चीज़ें हम करेंगे कल, आज बस करेंगे इतना ही। अगर किसी को कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी चाहते हो फिजिक्स से रिलेटेड, केमिस्ट्री से रिलेटेड, तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी बता देंगे आपको। देखो इंस्टाग्राम आईडी physics underscore guru underscore India, ये इंस्टाग्राम आईडी है, इस पर मैसेज करके आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो। और इंस्टाग्राम आईडी है ये, और telegram चैनल भी बनाया हुआ है हमने आपके लिए। तो telegram चैनल ज्वाइन करने के लिए पहले play store से telegram इंस्टॉल करना आप, फिर उसके बाद सर्च करना Physics Guru India, आपको telegram चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। क्लासेस के रेगुलर अपडेट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, आईडी नोट कर लेना आप। चलो आगे देखो, आगे के स्क्रीनशॉट्स इसमें बेटा मैं आपको क्वेश्चंस दे रही हूँ, क्वेश्चंस आप करके देखना है इसमें खुद से, ज़्यादा जूम इन हो गया ये। चलो ये देखो यहाँ पर हो गया हमारा आज का टॉपिक कंप्लीट। कल हम इसमें करेंगे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की डेफिनेशन के बारे में, ये जो हमने आज यहाँ से निकाला है ना, ये इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे कल, आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.